सर्वप्रथम प्रकृति शक्ति को मेरा सेवा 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 जोहार। काली कंकाली न्यायाना सेवा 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 जोहार। रायतार जंगो दाइना सेवा जोहार। पहांदी पारी कुपार लिंगो बाबाना सेवा जोहार। GSU के वरिष्ठ पदाधिकारीगण एवं सदस्यगणों को मेरा तहे दिल से सेवा जोहार। मैं शिवा भारती, गोत्र तेकाम, गढ़ Lanji, टोटम कछुआ, सागौन का पेड़। साथियों, आज मैं आप सभी को बिग बैंग घटना के बारे में, बिग बैंग अर्थात महाविस्फोट सिद्धांत के बारे में बताना चाहूँगी। साथियों, सृष्टि की रचना कैसे हुई, अनेक अनेक पुरखों ने कैसे माने और हमारे पुरखों ने सृष्टि की उत्पत्ति कैसे माने, यह जानना हमारे लिए और हमारे इतिहास को अत्यंत आवश्यक है। साथियों, तो आइए जानते हैं कि महाविस्फोट है क्या। साथियों, इस गोंडवाना लैंड के गढ़ जीवों को अपने इतिहास जानने के साथ साथ सृष्टि की उत्पत्ति कैसे हुई, सृष्टि की रचना कैसे हुई, ये जानना अत्यंत आवश्यक है, क्योंकि अलग अलग विचारधारा वाले सृष्टि की रचना शास्त्रानुसार अलग अलग मानते हैं, परंतु विज्ञान और हमारे पुरखों के अनुसार प्रकृति की रचना उत्पत्ति प्राकृतिक है। साथियों, इस शून्य आकाश में ताप, दाब और उदासीन था, ऊर्जा था। ऊर्जा को विज्ञान में धनात्मक, ऋणात्मक और उदासीन माना। धनात्मक को प्रोटॉन, ऋणात्मक को इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन को उदासीन माना, जबकि हमारे पुरखों ने इसी ऊर्जा शक्ति को परम शक्ति अर्थात सबसे बड़ा ऊर्जा शक्ति माना, जिसे हमारे पुरखों ने जिसे हमारे पुरखों ने फड़ापेन शक्ति के रूप में आज भी मानते हैं। साथियों, यही ऊर्जा अर्थात गैसों का आपस में घर्षण हुआ, जिसके कारण इस ऊर्जा वाली गैस का विशाल महाविस्फोट हुआ, जिसे ही हम महाविस्फोट अर्थात बिग बैंग परिघटना के नाम से जानते हैं। साथियों, यह घटना विज्ञान के अनुसार तेरह दशमलव सात अरब पूर्व हुआ। इसके बाद ताप दाब में निरंतर कमी आती गई। विभिन्न ग्रह, उपग्रह एवं जल जैसे यौगिक रूप में बदलते गए, अर्थात सृष्टि का सबसे छोटा कण परमाणु बदलते गए, जो ऊर्जा के अणु हैं। यही परम शक्ति है, यही फड़ापेन शक्ति है। इसके बाद ही परमाणु परमाणु मिलकर ताप दाब के परिवर्तन के साथ यौगिक अर्थात सृष्टि का निर्माण हुआ। साथियों, बिग बैंग महाविस्फोट परिघटना के बाद कालांतर में जल में जीव का विकास एक कोशिकीय जीव के रूप में हुआ।
और कालांतर में बहुकोशिकीय जीव, जलचर, नभचर, स्थलचर जैसे विशालकाय जीव एक वनस्पति के रूप में उनका विकास हुआ। साथियों, अन्य ग्रंथों के अनुसार सृष्टि की उत्पत्ति अप्राकृतिक माना गया है, क्योंकि कोई कोई समझता है कि सृष्टि की उत्पत्ति ब्रह्मा के मुख से हुआ है, कोई समझता है कि सृष्टि की उत्पत्ति ईसा मसीह के माध्यम से हुआ है, परंतु साथियों ये असत्य है, क्योंकि हमारे पुरखों ने सृष्टि की उत्पत्ति, सृष्टि की रचना प्राकृतिक माना है और प्राकृतिक है। साथियों, मैं GSU के माध्यम से आप सभी को बताना चाहूँगी कि मैंने जब से GSU ज्वाइन की, 2017 में मैंने GSU ज्वाइन की। 2017 में मैंने फर्स्ट टाइम GSU ज्वाइन की तो कॉलेज में छात्र संघ चुनाव में जीती और मुझे सचिव का पद मिला। और जब हमने चुनाव जीतने के बाद मंडला ज़िले में रैली निकाले तो हमें हमारे जो सगापाड़ी और बहुत बहुत वरिष्ठ पदाधिकारी लोग आए हुए थे, वो हमें बहुत बहुत शुभकामनाएं दिए। और साथियों, जब कोई अपने लोग हमें बध, बधाई या शुभकामनाएं देते हैं तो उसकी खुशी कुछ अलग ही महसूस होती है। साथियों, GSU एक ऐसा मंच है जहां पे प्रत्येक विद्यार्थी, चाहे एससी हो, चाहे ओबीसी हो, चाहे एससी हो, प्रत्येक स्टूडेंटों को GSU मंच देता है। साथियों, GSU एक सामाजिक कहना चाहिए, GSU समाज के रूप में भी कार्य करता है। GSU में जब से मैंने जुड़ी, अपने पुरखों की व्यवस्था, कोयतुरियन टेक्नोलॉजी की व्यवस्था, Gotul व्यवस्था और अपने टोटमिक व्यवस्था के बारे में मुझे जानने का अवसर मिला। और साथियों, मैं अभी सीख रही हूँ। और साथियों, आज इस वीडियो के माध्यम से मैं GSU के वरिष्ठ पदाधिकारी एवं सदस्यों सदस्यों से अनुरोध करती हूँ कि हमारा इतिहास क्या है, ये हम सभी GSU के सदस्यों को बताने की कोशिश करेंगे। साथियों, इसी के साथ मेरा पुनः सेवा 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 जोहार, Gotul जोहार। GSU के नाम मैं चार लाइन बोलना चाहूँगी। हम हैं GSU, हम हैं India, हम हैं Indigenous. साथ अग्निपथ अग्निपथ अग्निपथ, ना कभी रुकेंगे हम, ना कभी झुकेंगे हम, संघर्षों से लड़कर आगे बढ़ेंगे हम और अपने इतिहास को जानने की कोशिश करेंगे हम। और हमारे आने वाली पीढ़ी को भी हम अपने इतिहास को बताएंगे और सिखाएंगे और हमारे पुरखों की व्यवस्था को बताएंगे, ताकि कोई जान सके कि हमारी व्यवस्था आखिर क्या थी। साथियों, इसी के साथ मेरा सेवा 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 जोहार, Gotul जोहार। आप सभी पर वरिष्ठ पदाधिकारियों को मेरा सादर सादर सेवा जोहार और Gotul के सभी टीम वाले साथियों को Markam sir, Armo sir, Shobha Paraste sir, इन सभी को मेरा सेवा तहे दिल से सेवा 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 जोहार।